जेहिन देखिए आभी UNO में जो बैठक हुई है उसके जनरल एसेंबली में मोदी जी ने क्या बात कहा है जो आप तक किसी प्राइम इनिश्टर ने उतना रिजिड धन से नहीं किया था और क्या हमें आस्थाई से दस्ते और बीटो मिल पाएगी और अगर मिलेगी तो कब तक और चाइना क्या विरोध कर रहा है और चाइना को हम किस तरह से बाइपास करके चाइना की विरोध के बावजूद किस तरह से उसे हम अपने चक्रविव में फसा कर उससे हम वीटो पावर को ले सकते हैं तो देखिए पूरी दुनिया में एक पूरी दुनिया में सांतिय स् करते थे उन्होंने क्या किया एक UNO जो पहले से 1920 से चलते आ रहा था नया सदस्य बना है तो अब इसमें 193 सदस है इसकी जो सबसे बड़ी सभा होती है उसे कहते है जनरल एसेंब्ली इसे 20 का लगू संसत के नाम से जाना जाता है इसके टोटल 6 अंग है लेकिन इस वीडियो में हम केवल पह एक अंग की चर्चा करेंगे जो सबसे महत्रपूर्ण जिसे कहते हैं हम लोग Security Council तो जो मोदी जी कहते है वो General Assembly में भासट देने गय थी इसके हर साल सेप्टेंबर में बैठक होती है जिसमें हर देष के राश्ट्रा धक्ष आते है राश्ट्रा धक्ष जो हते है न वह हमेसा यहां आते हैं भासट देते इसमें मोदी जी भी कहते मोदी जी के भासड में बहुत सारी चीजे थी लेकिन जो मुख्य बाते थी वो खुद UNO के क्रिडिबिल्टी पर सवाल उठा देती थी मोदी जी का कहना है कि 1945 में बनी हुई संस था जिसमें आज तक कोई सुधार नहीं हुआ है हम यह उमीद करते हैं कि 2020 में यह क्या काम अच्छे से कर पाईगी इसका कुछ एक्जामपल उन्होंने दिया कि पूरी दुनिया जो पिछले 8-9 महीने से लड़ रही है कोरोना पेंडेमिक में इसमें UNO ने क्या कर लिया कुछ नहीं किया इनका इसारा था कि WHO ने शुरुवात में तो चाइना का ही फेबर किया अगर WHO सचेत रहता था दुनिया का यह हल नहीं हुआ रहता दुनिया में आतंगबाद है जिस देश में आतंगबाद है वो देश खुद ही लड़ता है UNO कहां तक उसे माइनेश करता है क्या UNO कस्मीर में आके आतंगबाद हमारा सॉल्व करता है क्या UNO 36 गड़ के नक्सलियों को समाप्त करता है माली, सोमालिया यहां तक में तो सोमालिया में देखेंगे तो लुटेरे भरे हुए से कहां तक UNO इससे लड़ पाता है इसमें कुछ नहीं कर पाता UNO इसलिए UNO में एक रिफॉर्म की जरुवत है इनका एक कहना था कि आपसी युद्ध में या फिर आतंगबादी हमले से जो मासूम लोग बेघर होते हैं जो अपने सपनों के घर को छोड़कर डिफुजीज के टेंट में राते हैं इन्हें बचाने के लिए UNO ने क्या किया कोई खास कदम तो नहीं उठाय थे बात में मोदी जी ने कुछ देश की भी बात किया था कि इंडिया में इन्होंने डिजिटल एज़ेशन को बहुत जादे आगे बढ़ाया और यह रियालेटी भी है बहुत सारे लोग को जैसे आप जंधन योजना से देखिए जो वित्तिय समावेशन था इन्होंने कहा कि हम लगबग 400 मिलियन लोगों को हमने क्या किया है बैंकिंग से कनेट किया है जो ठीक भी है इंटरनेट के मामले में ठीक है लेकिन हम आप चर्चा करते हैं कि जो भारत की सबसे बड़ी मांग है कि हमें सुरक्षा परिशद में अस्थाई सदस्ता यानि बीटो कब देंगे अब ये सुरक्षा परिशद क्या है अस्थाई सदस्त क्या है और बीटो क्या है हमें मिलेगा की नहीं, अब इसको आप अच्छे से समझिए, देखिए, UNO के छे अंग में से, जो सबसे महत्पूर अंग है, वो है उसका Security Council सुरच्छा परिशत, इसे हम लग दुनिया का पुलिसमेन कहते है, मतलब दुनिया में किसी को भी सजा देना है, तो वो यही देता है Security Council, सद्दाम हुसेन पर सेंक्षन लगा दिया था, एंबार्गू लगा देगा, तो आप किसी देश से व्यापार ही नहीं कर पाएगे, तो यह बहुत खतरनाक होता है, Security Council होता है, अब यह Security Council जो है, इसमें 15 मेंबर है, जिसमें 10 मेंबर जो हैं, और 5 मेंबर अस्थाई हैं, उनके लिए तो कोई time foundation है नहीं है, वो तो permanent है, सन्याय की नहीं आगया, और जो बाकी 10 मेंबर हैं, वो आस्थाई हैं, यानि permanent, नहीं है, temporary हैं, इनका कारेकाल केवल 2 साल होता है, इनका चुनाव अलफाबेटिकली हो जाता है, अभी भारत जो है, वो 2012 में एक बार इसका सद बनने जा रहा है, 21 से 22 साल रहेगा यहां पर, अब भारत नहीं रहेगा, बाकी ऐसे पांच देस हैं, जो हमेशा रहेंगे, मतलब जब तक UNO है, तब तक रहेंगे, आखिर अब ये पांच देस कौन कौन है, और इनका क्या काम है, पहले यहां समझे, पहले हम इन पांच दे देखें नक्सा से, ये USA है, पहला क्या हो जागा, USA, पहला अमेरिका कही है, ये USA कही है, उसके बाद आप कहागा, ब्रीटेन, उसके नीचे है फ्रांस, ब्रीटेन, फ्रांस दोनों आपस में, तो मतलब एक ही पास है, दोनों के बीच में थोड़ा सा तो, इंग्लिश चैनल wierिया, आमतर समूद्र का चौड़ा, समूद्र में चौड़े रास्ते, जो कहते हैं, वो चैनल होता है, पतला कोई स्ट्रीट कहते है, तपहला को को आपका, इसे याद राखना है, आमेरिका, बृतैन, फ्रांस, इधर हो गया, अभी साइड में आए तो Trustee 여러분, निचे में चै वह भी काय को लोकतंत्र, 2002 से तो अभी तक पूतीन बैठे हैं, 2035 तक में, कुझी का लोकतंत्र है, तो टोटल कितने देश होगा है, पाँच, अब हम आप से कहते हैं, आप बताएं कितने होगा है, पहला, अमेरिका, बृतेन, फ्रांस, रूस, चाइना, अमेरिका, बृतेन, जीत गए थे, सब कहीं न कहीं से यहीं लोग जीते थे, जर्मनी हा रहा था, इटली आ रहा था, उदर में आपका जापान हा रहा था, चाइना ने भी इंडिरेक्ली जापान को मा रहा था, तो आप समझे, कि वो अमेरिका की ही, और से लड़ा था, तो यह जो दुती अभी इस यूद में जीत गया, उसको आपने पर्मानें सदस दे दिया, बाकी को टेम्परोरी दिया, दोसर लाओ जाओ, अब ये इनका पावर क्या है, ये समझे, ये तो आप पाँचो समझ गया ना, इनका पावर देखिए, जितने पर्मानेंट मेंबर, या अस्थाई सदस वा तब किसी भी चीच को हमेशा के लिए रोग देना, मतलब उस प्रस्ताव को ही रोग देना, उसे क्या कहते हैं, बीटो, तो जितने अस्थाई सदस से, उन्हें बीटो पराप्त है, याद रखिएगा, जो दस मेंबर यूएनो के हैं, आस्थाई, उनके पास बीटो नहीं है और ये पाँच मेंबर हैं, जिनके पास बीटो है, अब यूएनो में कोई भी विधया क्या प्रस्ताव आता है, जिसे हम लोग रिजोलूशन कहते हैं, कि माल लिया कोई रिजोलूशन आया कि पाकिस्तान को आतंगवादी देश घोसित कर दिया जा, उसे कोई भी आर्थिक मदद नहीं दिया जाएगा, जब तक कि वो आतंगवाद पे नकेल नहीं कसता है, तो पूरे लोग रेडी हो जाएगे, यूएनो के 193 लोग है, 193 में 161 लोगों ने काय दिया कि हाँ भी आतंगवादी देश घोसित कर दिया, तो हो जाएगा, लेकिन जो पाँच देश है जीने बीटो पावर प्राप्त है, आप पाचो का नाम याद है न, आपको अमेरिका, ब्रीटन, फ्रांस, रूस, चाइना, इसमें से किसी एक ने भी, हम पाचो की बात नहीं कर रहे है, कोई एक ने भी अगर बीटो कर दिया, कि नहीं हम इस प्रस्ताव से खूस नहीं है, तो वो प्रस्ताव कट जाएगा, चाहें उसमें कितनी भी अच्छा ही है, मौलाना मसूद अजहर, जो भारती एतिहार जेल में बन था, उसे आतंगवादियों ने IC 814 प्लेन को हाईजेक करके सन 2000 में लेके गए थे, और उसके बाद इने छड़ाए थे, और UNO ने उसे आतं 5 घोडे का रध है, वो रध की तरह है, जिसमें 5 घोडे लगे हैं, और घोडे का लगाम 5 देसों के पास है, 5 घोडों का लगाम, कोई ये गए गए रथ रूख जाएगा, आज़ए पाउबकरा यजे बाद अब वोट की पावर होता है, दो बीटों मीलेगा, जिस के पास अ अब UNO वाले ने पूरा उठके हमला कर दिया, UNO ने प्रस्ताव पारित हो गया सुरक्षा परिसाद में, कि अब कभजा क्यों किये हैं, क्योंकि आप किसी देश पे कभजा करके नहीं रख सकते हैं, उस देश में सासन वहीं के लोगों का होगा, अब सद्दाम हुसेन क्लास कि लिए अतिवद को, जब सुरक्षा परिसाद में या प्रस्ताव गया, कि नहीं सारे देश चीन का विरोध करें, चीन पर हमला करें, जब तक अतिवद को नहीं छोड़ देता है, तो 101 कई सदस्यों की जरूरी है, प्रस्ताव पारित हो गया, लेकिन पांचों जो बीटो पा अफगानिस्तान की क्या गल्ती थी, रूस उस पर हमला कर दिया था, अपने में कबजा कर लिया, अब रूस को भागाने के लिए, उसामा बिल्यादिन को लेके आया, अमेरिका, तुम मारो रूस को भागो, मतलब साथ, अफगानिस्तान को ये लोग ना अखाडा बना दिया आप अभी भी देखिए अमेरिका कहीं भी घूज के आमला कर देता है अब इराक के इरान के सेना पर मुख को मार दिया मिसाइल से यह उक्सावे वाली ना चीज है यहां पर अब इराक चोपट हो गया इरान होगा तो आम लोग का पेट्रोल का रेट बढ़ जाएगा तो हम ल अब आप एक लड़का कर आए कि सर चाइना से डाम जब क्लास में पढ़ा रहते आफ लाइन तब तो कर चाइना से सर बीटो छीन क्यों नहीं लेते हैं प्रस्तावला के तो बहतरी नहीं छीन लीजे तो छीनने के लिए भी तो 193 में से 121 की जरूवत है और उसके बाद जो बीटो जो यहां से नहीं दे सकते नहीं छीन सकते हैं उन्हीं के पास बीटो रहेगा और अगर कोई देश बीटो लेना भी चाहता है ना यूएनो में सुधार होगा कि भाईया 1945 की चीज है पूरानी हो गई है इसमें सुधार कीजिए तो अल्रेडी जो पांच अस्थाई स हैं जिसे सौटकट में आप बीटो कहते हैं इन पांचों का रेडी रहना ज़रूरी है एक को को ठोका बीटो तो आप गएक हमसे अब हमारी लिए सबसे बड़ा खत्रा समझ रहना है चाइना है लेकिन आइसा थोड़ी है हर चीज का इलाज है आखिर में समझाते हैं क्या इ सबसे ज़ादे वीतो यूज कौन किया हैं तो सबसे जादे रसीया किया फ्रांस नहीं करता इपीच बीच में रहता है इतना परियोग नहीं करता है आगे देखिया है कि सब बीटो 5 के पास हैं, वो कर सकते हैं, अब हम कहते हैं, एक इंडियन के हिसाब से देखिए, वाइ इंडिया सूट गेट बीटो, हमें बीटो मिलना क्यों चाहिए, अगर हमें मिलना चाहिए, तो दुनिया का हरे एक देश का विप्ति, अपने देश से प्रेम करता है, सिरलंका लोग सिरलंका भी कहेगा हमें क्यों नहीं मिलना चाहिए, तो सबको बीटो मिलना चाहिए, तो इसके लिए भारत के पास कुछ ऐसी चीजे हैं जो इसे बीटो दिलाने में कारगर साबित होगी, जैसे UNO की जब अस्थापना हो रही थ हैं, हम लोगों ने UNO का परचाथ उस्तमे किया था जब हम गुलाम थे, और हमें ही अपने अस्थाई पर्मानेंट नहीं रखा है, बाहरे दोगलागीरी बाह, यहाँ पर, उसके बाद हम लोगों ने अलग अलग देशों को UNO से जोड़ा, कि नहीं तुम भी UNO में आ जाओ जो चाईना इतना बड़ का कमीना है, उसे भी हम लोगों नहीं जोड़ा था, और जो चाईना का बीटो है, वो भारत को ही मिला था, आगे समझाएंगे कि हम लोगों ने क्यू चाईना को हैंड़ोबर किया था, तो हम लोगों ने कई अन देशों को भी प्रेरित किये थे, इंस्पायर किये थे कि तुम युएनो में जाओ और भी सुसांती काहन करो, और उसका नतीजा यही मिला कि हम सदस नहीं, युएनो की मुख्य उद्देश है कि जनता पर कोई अत्याचाव न करे, इसलिए हर जगा पर लोकतंत्र की अस्थापना हो, वहाँ कोई राजा या स युए आसना हो ताई कि जनता पर आत्याचाव हो, दुनिया में सबसे बड़ा लोकतंत्र कोन है, भारत आपको पता है अफ्रीका में चुनाओ होता है न तो भारत से EVM मसीन जाता है, दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र है हम से जादे जन संख्या चाइना में है, लेकिन चाइना में चुनाओ ही नहीं होता है, सी जिंपिंग आएंगे, अब उसके बाद कोन आएंगे, वही काइट पार्टी है, कमनिष्ट पार्टी वही डिसाइड कर देगी, जनता वहाँ वोट नहीं देती है, तो ये बात आपने बहुत कन्वीजन हो जाता है, हमसे जादे तो जनसंग्या चाइना की है, चाइना जनसंग्या में है, बट वहाँ डेमोक्रेसी नहीं है, तो सोचिए, जो ये नो का मुख्य उदेश है कि डेमोक्रेसी होना चाइए, तो जिए डेमोक्रेसी को चाइना फॉलो नहीं करता है, आपने उसे अस्थाई सदस दे दिया और दुनिया का जो सबसे बड़ा डेमोक्रेसी है भारत ये तो आपने उसी को सदस्ता नहीं दिया बहुत बढ़िया भैइ बहुत बढ़िया ये तो वही बात हो गया सराप का दोपैक लगा किा या कहिए कि सराब बंध होना चीए, सराब नहीं भीखना चीए, भया जो खुद डेमोक्रेसी नहीं उसको दे रखा आपने, उसके बाद सेकुलरिजम, हंदुस्तान एक सेकुलर कंट्री है, यहां किसी धरम को, किसी जाती मजभब को समभीधान के हिसाब से बड़ा या छोट नहीं बनाये गया है, यहां सारे लोग आराम से रह सकते हैं, अब कुछ लोग कमेंट करेंगे कि सराइसी समस्या, देखे, जहां भी जो चीज जादे रहती है, तो माइनॉर्टी को थोड़ा सा प्रेसर जहलना ही पड़ जाता है, आदरवाइज में भारत में कभी भी ऐसा नहीं दाग लगा है, पाकिस्तान हमारे सामने अलग हुआ था, वो इसलामी कंट्री हो गया है, अब वहाँ नियम है कि कोई हिंदु परधानमंत्री नहीं बन सकता है, कोई हिंदू सूप्र्यम कोट का जज नहीं होगा, कोई हिंदू राष्टपती नहीं होगा, मतलब जब और भारत में किस पद पर मुस्लिम नहीं रहा, प्रधान मंत्री बनने के लिए तो भी आपको 273 सीट चाहिए न जी, आप लाइए सीट आप भी बन जाईएगा, तो ये सारी चीज़ है, भारत में ऐसा कोई भेद बाओ नहीं है, हमने जार्ज फर्नांडिस को रक्षा मंत्री तब नहीं कहता है कि हम मुसल्मानों को बचाएंगे, पाकिस्तान को मुसल्मान की याद कब आती है, जब कस्मीर मुद्दा आता है, वह उगारे घुमा रहा है, चाइना में तो नहीं बोलना है तुमको, कि इसलाम खत्रे में आता, तो अरे तुमना बाप है, कोई से बोल द हम लोगोंने, उन्ने, चबीस ग्यारा जो हमला हुआ था, चबीस ग्यारा तो खर छोड़िये न, चबीस ग्यारा करें, 9-11, 1893, जब स्वामी विवेकानन कहां गय थे, सिकागो में, उन्होंने, लेडीज और जेंटलमाई, मैंने, ब्रदर्स और मैं सिस्टर का के पूरीद जाके बम भोड़ा, यह हम लोग जानते ही नहीं है, कहीं पे भी अगर आप हिंदुस्तानी है, आपके पासपोर्ट पे इंडियन लिखाया, तो आप इज़्जत की नजर से देखे जाएंगे, आप पाकिस्तानी लिखाया, चार बार सीक्योटी जाच करेंगे, कहां चुप बार में के लिए भी हम लोग उने हतियार उठाया था, तो राम जी को आपका मडरर कहिए, आरे वो अन्याय पे था, इसलिए मार दिये, न्याय और अन्याय में भी फरक नहोना चाहिए, यह WHO, पूरी दुनिया जब पोलियो से ग्रस्त रहती है, आपको पता है, दुनिया का 90% पोलियो का ड्राब भारत से जाता है, UNO कहता है कि हम पोलियो मुक्त करेंगे, मलेरिया मुक्त करेंगे, कहां से दवया ले जाता है, भारत से, अस्ट्राजानी क्या खोज कर रही है, मोडर्ना अमेरिका में खोज कर रही है, इस उतनी खोज कर रहा है, चाइना का जो सीनो के नजर से देखती है आई यह साले कभी नहीं देखेंगे इनको छोड़िए कि चलिए यह कभी नहीं देख सकते हैं करते हैं पता नहीं किसका पूंच सीधा नहीं हो सकते हैं आप जानते हैं किसका नहीं हो बीटो पावर होना चाहिए एक ताकि वर्ड की डिसीजन लेने में हम मदद कर सके क्योंकि जब अमेरिका इराक पर हमला करने जा रहा था और हमारे पास बीटो रहा था था हम लोग सर्तिय बीटो कर देते अगर आप मेंस इजाम लिखेगा तो दोनों लिखना पड़े तो हमें क्यों नहीं मिला आज तक उनो तो पर्मानेंट स्रीट तो देखिए उनो ने एक नियम बनाया था एन पीटी नूप्रोफिलरेशन ट्रीटी नाविकिया आप रसार संदी यह इसका एक अलग वीडियो बना के समझा देगे अभी नॉर्मली समझे इसमें कहा गया था कि आप पर्माडू हथियार को नहीं रख सकते है 1968 के बाद आप पर्माडू हथियार नहीं रख सकते हैं समया गया कि नहीं उससे पहले है तो आप रख लिए यह इंप्लिमेंट हुआ था इसका भी जवाब है हम्हारे पास हम लोगों ने कहा है कि हम कभी भी एटम बं का फरस्ट यूज नहीं करें ऐसा नहीं कि किसी से मार घुला पर्माडू फिख देगे हम केवल और केवल पर्माडू बं रीटेलियेट के लिए परयोग करेंग电 यानि अगर कोई हमारे आ परमाडु बं मार दिया ना तो हम बैठे बैठे मुह नहीं देखेंगे तब हम उसको भी मार देंगे इसका मतलब जो देश परमाडु संपन नहीं है जैसे स्रिलंका बंगलादेश इनसे अगर हम नेपाल अभी ओली साहब इनको भी बता देते हैं अगर इनके बीच यूद होता है तो हम कभी भी परमाडु बं परयोग नहीं करेंगे क्योंकि नेपाल के पास खुद परमाडु बं नहीं हो जब मारे गए नहीं तो हम रिटेलियेट कैसे करेंगे हटान देता है तो हम भी हटा देंगे नियम सब के भी हो जाहें वह तकीर यवके हिसाब से कोई भी आठाइब करेंगे कि हम रखेंगे आप नहीं रखेंगे ये बात नहीं हो ना है तो भारत तो साफ कहता है तो चाइना यहां कहता है नहीं नियम हता है नियम नियम हता है तो यह बराबरी का नियम भूल गया है कि सब बराबर हैं दूसरा समस्या क्या पहला तो समझ नपीटी पर आगे समस्य बता देंगे क्या क्या चीजे तो अब फ्रांस की एक्जामपल द मतलब इसमें बहुत बड़ा परमाडू का परिक्षण नहीं कर सकते है। भारत इस पर भी साइन नहीं किया। देखिए। दिमाग लगाया सब, UN वाला कि एक काम करो, नियम बना दो कोई भी परमाडू बं का परिक्षण नहीं कर सकता है। क्योंकि अगर कोई NPT पर साइन नहीं किया और परमाडू बं बना भी लिया, तो एक बार टेस्ट करने के लिए परिक्षण करेगा ना कि सीधे यूद में फेकेगा, आको फूस दिखके दिया, कानमा भड़का। पहले एक बार परिक्षण करेंगे ना, तो इसने कहा कि आप परिक्षण नहीं कर सकते हैं। कि अंडर्ग्राउंड नहीं कर सकते हैं, इसलिए भारत नहीं अंडर्ग्राउंड परिक्षण किया। श्रम्जा है उसमें आया ? परिक्षण किया, पकिस्तान में भुक्म पागिया। तो भारत कहता है कि देख भया, हम तो CTBT पर साइन कीये नहीं। और किये भी अगर लेकिन हम CTBT का उलंगन कहां किये हैं कहां उलंगन किये हैं भाईया आप बोले थे जहां जहां मना किये थे हम वहां पोड़े हैं हम तो जमीन के अंदर फोड़े हैं 1974 में भारत में पोड़ा था उसका कोड़ नाम था स्माइलिंग बुद्धा और 1998 में जो पोड़े थे उसका नाम था सक्ती अंठानवे तो हम लोग कहां आपका उलंगन कर रहें कि आप कर रहें कि हम आपका बात नहीं मानते हैं साइन हम तभी करेंगे जब सब पर नियम लगेगा अब आते हैं जम्मु कस्मीर का मुद्धा यह पाकिस्तान कहता है अगर मिल यगा बीटो तो कस्मीर रहड़न पिए लगा हुट यहाँ पर क्यूंकि अगर बीटो मिल लिया तो हम कस्मीर पर हामला कऱके हड़न लेंगे स festivals तो 1950 में जंमू कस्मीर के मुद्य का अध्यान करने लिए उस रिबॉर्ट में कहागिया था की UNO कोई कसमीर का मुद्डा कोई अंतराष्टिय मुद्दा है ही नहीं ये भारत और पाकिस्तान का अंतरिक मामला है इसे इन दोनों को खुद सुल्या लेना चीए अब यही मिल लिया भारत को मौका कि रे भाईया खुद UNO कहता है कि यह अंतराष्टी मामला नहीं है, घरेलू मामला है, और घरेलू मामला में UNO को हस्ते शेप करने का अधिकार किसने दे दिया, तो आप खामाखा में भारत का न भी रोध कर रहे हैं, भारत ने, इस बात को भी ऐसे काट सकते हैं हम लोग, अब आता है budget की बात, यह reality है कि हमारे उपर आरोप लगाए जाता है कि हम budget बहुत कम देते हैं, और real में हम लोग बहुत कम बजट देते हैं, एक से दो परसेंट यूनों के टोटल खर्च का हम लोग देते हैं, जादे नहीं देते हैं, सबसे जादे देता है आपका, हाइड्रोक्सी क्लोरोकुइन मलेरिया की दावा, ट्रम्प को घड़ गया था तो बोले थे मोधीजी को, कि दे दीजे नहीं देंगे तो गड़बड हो जाएगा, बोले थे की नहीं बोले थे, अभी हाल भिलल में, तो हम देते हैं फिर ही में, तो ये पाइस वह आपको नहीं देख रहा है, सुनान में आतकवादी घुष गिया सब, जहां तहां हो जाता है, तो यह उनलों चिलाता है मोधी जी से, ए पर्धनमंदी भारत, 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 तो सेना भेज दीजे तो वहां सेना, अरे चोट्टा कहीं का, जो हमारी फोज गई है, उसको खाना तुम दिया है, सेल सेल कर दीजे, मत दीजे, सीधे जो इसका पैसा, आप सीधे कैस में दीजे, जब तुम्हें कैस ही देखना है, मतलब UNO को ससुरा नचनिया बना दिया है, जो जतना पैसा उड़ाया, उतना ठुमका लगा दो, हद हो गया UNO में, तो भारत को वहां डट कर बोलना पड़ेगा कि यह यह चीज है, आप मेरा भिरोध मत कीजिए, और नहीं तो यह जवाब देख लिजे, और आपके पास कोई जवाब है, तो दीजे, समझा रहा है, हाला कि भारत के जितने भी peace keeping mission थे सब, हम लोगों ने आतंगवादियों को रोकने के लिए किया था, तो हमारे जो UNO में अस्थाई सदस्त है, जो मतलब भारत के अधिकारी वहाँ थे, सयाद अगबरोधुनी वह इसी साल 2020 में रिटायर हो गया, इन्होंने कई बार बहुत सक्ती से आवाज को उठाया था, लेकिन देखिए, एक परतिनिधी के आवाज उठाना और एक परधान मंत्री के आवाज इलठाने में बहुत का अंतर होता है, तो मोदी जी को भी एकदम असपस्ट ऐसा ही, गिनवा गिनवा की एक हखबतिया बोलना चाहिए, कि देखिए इसलिए आप विरोध कर रहे हैं, और ये ये चीज़े हमारे पास हैं, एकदम गिनवा गिनवा के मोदी जी को बोलना चाह बना लिजे, यही जाके बोलिएगा, तब हम लोगो मिलेगा, आप समभावना समझते हम लोगो कब मिलेगा, तो UN, भारत बड़ा हुसियारी किया, उसने कहा कि अगर हम अकेले मांगेंगे ना बीटो बीटो तो हमरा नहीं देगा सब, तो भारत ने 2005 में एक ग्रूप बना जीफोर, जीफोर चार देशों का एक संगठन है, इसमें कौन-कौन है, भाई तो यह चारो देशों का मान है कि हमको पर्मानेंट सीट चाहिए, अब जो इसे पर्मानेंट सीट मिलेगा, तो हमें क्या मिल जाएगा, बीटो मिल जाएगा, डारेक्टे बीटो थोड़े मिले कर देखे India, और जपान, Asia से हो गया ना, India, Japan, यूरोज और जर्मणी मांग रहा है, हिटलर वाला कर िट्लर वाला करा Small UK, और इस साइट से ब्राजील मांग रहा है, करा कर गँए भाया हम को भी चाही Bowl, और रियल में ही है भाई आप 1945 का मॉडल को 2020 में लेके जहल रहे हैं, तो यही UN को जो महा सचीव है ना बया, एंटोनियो गुटोरोस, उनको 1945 का टेलिफोन थमा देना चाहिए, लीजिए, कांट्रोल कजिए इससा, डिडिंग डिडिंग बात करेंगे आप, तो अपने जुनक जंग करेंगे हैं हमको, 5G टेकनालोजी चाहिए, तो उनसे कहिए ना कि, कह है 1945 का मॉडल वाले के जहल रहे हैं, 2020 में सुधार कीजिए, तो यह चारों मांग रहे हैं, जीफोर समझ में आ गया, एसिया से देखेंगे तो इंडिया, जापन, जर्मनी, ब्राजिल, इंडिया, जापन, जर्मनी, ब्राजिल, और जो अस्थाई जो पहिले से हैं, अमेरिका, ब्रीटन, फ्रांस, रूश, चाइना, नक्सा के इसाफ से पढ़ेंगे, याद हो जाए दिखिया बात करते हैसा जापान का तो एक डंडम गैरैटी जापान को नहीं मिलेगा कियोंकि किसको मिलना चाहिए ये डिपेंड करता है स्कोई भी भी बीट्व नौक करे और जापान का दुद्दो call आप व्यूस भी करेगा क्यूंकि जापान ने अपने जमीन पर अमें सुरक्षा करने के लिए पूरी जिमेदारी अमेरिका को दे रखा है और अमेरिका वहाँ सेना रखा है और रूस आ जापान में जमता नहीं तो इसका विरोध कर देगा रूस और चाइना तो 100% करेगा भी या एकदम कनफर्म है तो जीफ होर में से जापान फेका गया अब बात करते हैं जर्मनी तो जर्मनी का भी दो विरोध करें रूस इसलिए विरोध करेगा कि जर्मनी और रूस में व्यापारिक विरोध है और चाइना इसलिए विरोध करेगा क्योंकि इसी भासड में यानि जो UNO में पिछले दिन बैठक हुई उसमें चाइना ने कहा कि हम केवल उन्हें बीटो देने के पक्ष में है यानि केवल उन्हें पर्मानेंट सदस बनाने के पक्ष में है जो developing country है विकासिल यानि विकास कर रहा है अतनी जर्मनी को दिखे गई तो विकास कर चुका है तो इसका मतलब इस मुद्दे पर चाइना भी उनका विरोध करेगा लेकिन रूस तो इनका विरोध करेगा आप ब्राजील की बात करते हैं तो ब्राजील का हलका विरोध अमेरिका कर सकता है क्योंकि ब्राजील से अमेरिका में खटपट होते रहता है तो इसका थोड़ा बहुत ये विरोध कर सकता है लेकिन एकदम कटर विरोध ही नहीं है सब जिस तरह इसके है आप बात करते हैं हमारे अपने प्यारे भारत की इंडिया का तो इंडिया का बिरोध कर रहा था ब्रिटेन यहीं चुट्टा दूसर साल सासन करके गया भी मन नहीं बार रहा इस पगला क्या कह रहा है पता है कि भारत जो है बस थाई सदस ले ले पर्मानेंट मेंबर बन जाए लेकिन उसे हम बीटो नहीं देंगे तो कौन दिमाग लेकर पैदा हुआ रहे इता हो गया ही कि किसी से कहिए कि तो हम बिया करा दे रहे हैं लेकिन दुलहिन ना देंगे तो का फाइदा हो कराएगो जुन जुन ना कहले कि हमारा बिया हो गया है अरे बिया करा रहे हो तो दुलहीन दे दो है कि नहीं चाहे उसे अच्छा दुलहीन दे दो बिया होगा चाहे नहीं होगा समया कि नहीं है अरे भाई हमको बीटो दे दो मतलब कहने का समझी नहीं कि हम हमको बीटो दे दो, भाड में गया सच्रा हमको पर्मानेंट बनाओ चाहे मत बनाओ, हमको रहना चाहिए बीटो जब मन तब ठोक के चलाए बीटो, जिस दिन बीटो मिलेगे ना इस चाहिए कश्पी ओके तो लेके आएगा, बाकी पाकिस्तान तुम चिलाते रहो, तो रहा त यह वहां से अस्थाई तो होगे तो भारत ने भी का चलो something is better than नथी, चाइना यह चोटा देखिये क्या कहता है, चाइना कहता है कि हम भारत का समर्थन तब ही करेंगे, जब भारत नपीटी पर साइन करें, और भाईया, नपीटी पर साइन करने का मतलब हमें अपना तो हम उसी नियम को follow कर रहे हैं, आप उस नियम को follow कर लिए हम मान लेंगे, चाइना जानता है कि भारत कभी इसका है साइने नहीं करेंगा, तो पूरी दुनिया भी चाइना को एक तरफ आई जाम नहीं न लगाएगी कि आप जगडा कर रहे हैं, तो यहां फंस गया, लेकि का भी काता हैं, हम भी सुधार के पक्ष में, रेच चटा कहीं कर, दूजया दोसे से सुनती आ रहे हैं लों कि सुधार के पक्ष में, कहिया मीटिंग बुलाएगा कि UN का विस्तार होना चाहिए कि ने, तो सबसे पहले तो एक test-based negotiation होनी चाहिए, और timeline के अंदर कि एक लिखि देश, भारत को अंतराष्टिय मंच पर, यानि UN में अस्थाई सदस्तय का विरोध करेगा, भारत उस देश से कोई भी व्यापारिक संबंद नहीं रखेगा, अब PUBG और TikTok बैन, PUBG पे तो बैन वापा सड़ गया, TikTok पे बैन लगा तो चाहिए को समझ में आया था, कि भाई क्या पहले इस पे साइन करो, परमाणू हटाओ, तब देंगे, तु उसी तरह चाइना से भी घेर लेंगे, कि तुम हमको पहले बीटो दो तब ब्यापार करेंगे, और चाइना हमसे 70 बिलियन डॉलर का ब्यापार करता है, भाई साब, उनकी कमपनिया आधा ठब पड़ जाएग और भारत को दो-तीन साल में एकदम आत्म निर्भन होना चाहिए, कि अगर चाइना से वेपार ठब भी हुआ ना, तो हम भी 10 रुपया में टेंपर ग्लास बना लेंगे, हम भी 25 रुपया में मोबाइल चार्जर बना लेंगे, बनता है सब्सक्रा जब बनाता है, तो हम सबसे जरूरी चाइना कहां घिराएगा, वो MTCR पे घिराएगा, देखिया, MTCR की अस्थापना 1987 में हुई थी, इसका फुल फॉर्म होता है, Missile Technology Control Relium, इसके बारे में हम अलग से डीटेल्स बताएगे, जिसमें आपको MTCR, वासेनार अरेंजमेंट, अस्ट्रेलियाई ग्र CTBTA सब अलग वीडियो बना देंगे, तो MTCR क्या है, MTCR कहता है कि जो इस MTCR का सदस है, वही देश, किसी दूसरे देश को ऐसी Missile Transfer करेगा, जिसकी मारक छमता 300 किलोमीटर से जादे है, यानि जो MTCR का सदस नहीं है उसे 300 किलोमीटर से जादे मारक छमता की Missile कोई देश न दोनों दिक्कत है, चाइना को चाहिए S-400 मिसाइल, जो हवा में 400 किलोमीटर दूर तक मिसाइल को मारते है, लेकिन MTCR का सदस से नहीं है, तो रूस ने उसको S-400 का पैसा लिया, लेकिन दिया S-300, उसको पेंट करके लिग दिया, चाइना करागी, क्या है अतना ले रहा है, तो कर रहा है तो लेना है, तो ले, काई के लिए तो तुम्हारा गलती है, तुम्हें MTCR का सदस में, जो भारत को मिल रहा है S-400 मिसाइल, उसकी एक कुरेट मारक छंता 400 किलोमीटर होगी, क्योंकि भारत MTCR का सदस से, चाइना चाहता है पाकिस्तान को है भी है भी मिसाइल बेच दे, तो भाया तुम्हें MTCR का सदस रहेगा तब इना है भी मिसाइल बेचेगा, और भारत MTCR का सदस है, और भारत के पास MTCR में बीटो पावर है, मतलब MTCR में कोई नया इंट्री मारेगा की नहीं, इसमें भारत को बीटो है, अब भारत यहाँ चाइना से दूद आप कर देना चाहिब हो दीजी, भी अतनाम, फिलिपीन, ताइवान, जयतना पूर्ते दुस्मन है सब, सब को ब्रम्होस बेचना चालीओ के रिए EMI पर, फिलिपकार्ट से पहुंचा दीजे, Amazon से, online delivery यहाँ पर, क्योंकि वो तो साला करिये नहीं पाएगा, क्योंकि उसके हम एम में पूरा international relation PDF के साथ notes बनवाएगे, ताकि आप PCS और Mains वगरा के exam में, UPSC में आप यह सब लिखेंगे, क्योंकि वहाँ आएगा, तो दूला इन लिख देंगे तो नहीं होगा, आपको हर एक चीज बताना पड़ेगा, और अगर आप किसी problem को गिनमाते हैं तो उसक दे दिया यहाँ पर, हम तो सोचे थे कि आप लोग को कहेंगे कि आप लोग ट्वीटर पर campaign कीजिए, उसको बोलिए, ट्वीट कीजिए गूगला को, लेकिन गूगला पहले ही दे दिया, यह 2,74,000 लड़के यहाँ पे enroll हैं अब यहाँ 2,74,000 में से original student केवल 2,500,000 हैं, बाक आप लोग के लिए quality का batch में हम extend कर दिया हैं, क्योंकि पहले 2,00,000 पर ही admission close कर दिया थे, अब 50,000 का और जगह बढ़ गया है, तो आप लोग उसमें admission ले सकते हैं, उसमें आपको international relation, quality, CRPC, IPC, court, कचरी, हर एक जितनी चीज़े हैं, वो आपको A to Z चीज़े बता दी जाएंग उसके आप political, thematical और यह आपका physical, तीनो टाइप का मैप पढ़ाएंगे, इसमें आपका लगवाग लगवाग मान के चलिए, धाई महिना से उपर का class चलेगा, अभी इसका offer fee है 200, सब्या गया, पहले इसका था 1,500, अभी बढ़ गया है 200, actually हम आपको offer का allowance जब तक करते हैं, आपका 200 रुपय में, आपको इतना, सुचिए, बहुत minimum cost है, दोसों में आप पूरी दुनिया का कोना-कोना जाएंगे, हर एक चीज मीलेंगा, quality में तो फिर आप समझे कि फिर आपसे कोई, नहीं है, एक लड़का न, comment क्या किया, हिसार हमको थाना में ले गया था, मतलब उ Q&O का matter समझ गये होंगे, भारत को कब तक मिलेगा, इसका भी तक कोई fix deadline नहीं है, आप YouTube पे भी वीडियो आते रहेंगे, actually 3-4 दिन से हम भी frustrated थे कि मेरा application से, जो application ने हटा दिया था, तो दिक्कत हो गया था, अब आपका classes start रहेंगे, map का class, हर एक चीज का class अब आपका available रह मिलेगे next class में, जहिन